Guys welcome to my channel. तो आज हम टेंसेस को रिवाइज़ करेंगे। टेंसेस एक ऐसा टॉपिक है जिसमें बच्चों को बहुत प्रॉब्लम आती है और ये एक ऐसा टॉपिक है, अगर बच्चों को एक बार ये समझ आ जाए तो उनको इस चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो आज हम टेंसेस को ही रिवाइज़ करेंगे। जैसे कि टेंसेस के तीन पार्ट्स होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। तो आज हम तीनों पार्ट्स को रिवाइज़ करेंगे, प्रेजेंट से लेकर फ्यूचर तक। सो प्रेजेंट सिंपल का क्या फॉर्मूला होता है, हम इस रूल चार्ट को ऐसे बनाएंगे कि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, तो कि आप लोगों को ज़िंदगी भर ये टेंसेस के रूल्स माइंड में हमेशा याद रहेंगे, कोई भी आपको रूल स्किप नहीं होगा। सो हम अब हम स्टार्ट करते हैं टेंसेस के रूल्स को। So present simple, so simple present का रूल, सबसे पहले हम उनके रूल्स को रिवाइज़ करते हैं। सिंपल प्रेजेंट का रूल होता है V one, it means first form of verb. Simple present के लिए हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चाहिए होती है। सो अब इसी के साथ हम इसकी एक एग्जांपल लेते हैं, इनकी एक सेंटेंस बनाते हैं। हम लिख सकते हैं आई एट फूड, यानी कि मैंने फूड खाया। आई ईट फूड, मैंने फूड खाया। सो सिंपल प्रेजेंट का एक सेंटेंस है आई एट फूड। सो इसमें हमने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को यूज़ किया है। वैसे ही अगर हम प्रेजेंट परफेक्ट पे आते हैं तो इसमें हमारे पास होता है has have plus V three. हमारे पास इसमें होता है has slash have plus V three. इसमें हमारे पास ये तीन चीज़ें होती हैं। अगर अब हम इसका सेंटेंस बनाते हैं तो हमारे लिए सेंटेंस ये होगा I have eaten food. I have eaten food. So present perfect का रूल है कि has have plus V three. इसका एग्जाम्पल हमने ये लिया है कि have I have eaten food, तो इसमें हैज़ have में से आई के साथ हम हैव को चूज़ करेंगे और we three हमारी आ गई ईटन। ईट की थर्ड फॉर्म होती है ईट एट ईटन। सो हमारे पास हैज़ have भी हो गया और वर्ब की थर्ड फॉर्म में कंप्लीट हो गई। अब हम चलते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूस पे। प्रेजेंट कंटिन्यूस का रूल है is am are plus V one plus I N G इसमें यूज़ होता है। Is am are plus V one plus I N G, ये चीज़ें हम प्रेजेंट कंटिन्यूस में यूज़ करते हैं। सो, इसी का हम एक सेंटेंस बनाते हैं। इसमें हम लिख सकते हैं I am eating food. I am eating food, जिसमें हमने is M R में से एम को चूज़ किया, ईट का we one हो गया और साथ में हमने I N G भी यूज़ कर दी। इसके साथ ही हमारा प्रेजेंट कंटिन्यूस का सेंटेंस भी कंप्लीट होता है। अभी हम दोबारा से सिंपल प्रेजेंट के फॉर्मूलेस को रिवाइज़ करते हैं। जैसे सिंपल प्रेजेंट में हमारे पास we one use होगा, तो we one में हम कोई और सेंटेंस भी बना सकते हैं। I play football, इसमें हम कोई भी सेंटेंस बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप लोगों को इसी से याद रखना है। बस आप लोगों को एक सेंटेंस लेना है जिसके ऊपर आपने सारे एक जैसे सेंटेंस बनाने हैं ताकि आपको वो चीज़ क्लियर हो जाए। अब हम बढ़ते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस की तरफ। प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस में होता है हैज़ have लेना है हमने, जिसके साथ बीन भी लगेगा, प्लस we one और I N G use होगी इसमें। प्रेजेंट परफेक्ट में हमें हैज़ have के साथ बीन लगाना होता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ होती है और साथ में I N G use होती है। इसमें हम लिख सकते हैं I have been eating food, I have been eating food. So हमने हैज़ have में से आई के साथ हैव को चूज़ किया, बीन साथ में अप्लाई कर दिया, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G use कर दी, तो हमारा प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस का सेंटेंस भी कंप्लीट होता है। इसी के साथ हमारे प्रेजेंट के सारे रूल्स फिनिश होते हैं। अब हम बढ़ते हैं पास्ट सिंपल यानी कि सिंपल पास्ट की तरफ। सिंपल पास्ट का रूल है, जैसे सिंपल प्रेजेंट में we one use होती है, उस तरह पास्ट सिंपल पास्ट में हम we to को यूज़ करते हैं। सिंपल पास्ट में we to को यूज़ करते हैं, जिसमें हम सेंटेंस बना सकते हैं I ate food yesterday, मैंने कल खाना खाया था। सो, इसकी हिंदी भी आप समझ सकते हैं। तो हमने पास्ट सिंपल का रूल था we to, उसी से हमने we to लगाई, यानी कि ईट की we to होगी एट। ओके, अब हम पास्ट कंटिन्यूस की तरफ बढ़ते हैं। पास्ट कंटिन्यूस में हमारे पास क्या होगा rule, was were plus V one in plus I N G. ये हमारा पास्ट कंटिन्यूस का फॉर्मूला है। अब इसी से हम सेंटेंस भी बनाएंगे। इसका सेंटेंस हम क्या लिख सकते हैं, ये हमारे दिमाग में होना चाहिए। इसका हमने लिखना है I was eating food.
I was eating food. तो ये है पास्ट कंटिन्यूस का सेंटेंस जिसमें हमने वॉज वर में से वॉज को आई के साथ चूज़ किया है, ईट we one हो गई और साथ में हमने I N G को यूज़ किया है। इसी के साथ में हम पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस का भी जो रूल है उसको याद करते हैं। Past perfect continuous, sorry, past perfect continuous में हमारे पास क्या होगा? पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में हमारे पास had been, V one and I N G होगा। पास्ट परफेक्ट में हमारे पास रूल होता है had plus V three. So इसी के साथ हम पास्ट परफेक्ट का एक सेंटेंस भी बना सकते हैं। पास्ट परफेक्ट का सेंटेंस हो सकता है I had eaten food before you arrival. I had eaten food. I had eaten food. हम यहाँ तक तक भी लिख सकते हैं क्योंकि हमने हैड में हैड यूज़ कर लिया, we three eaten में यूज़ कर लिया हमने। अब हम बढ़ते हैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस की तरफ। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस का रूल है हैड तो लगेगा, साथ में बीन भी यूज़ होगा। हैड के साथ been plus V one plus I N G use होगा। है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में हैड बीन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और I N G साथ में यूज़ होगा। इसका सेंटेंस लिख सकते हैं I had been eating food when you arrived. Okay, ये है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस का जिसमें हैड बीन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और I N G को हमने यूज़ करना है। अब हमारे पास बारी आती है सिंपल फ्यूचर की। सिंपल फ्यूचर में सिर्फ और सिर्फ will shall और उसकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही यूज़ होती है। विल और शैल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब इसका सेंटेंस हम क्या बना सकते हैं? I will eat food. Will shall में से आई के साथ हमने विल को यूज़ किया, ईट होगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ये हमारा सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस कंप्लीट हो चुका है। अब हम आगे बढ़ते हैं फ्यूचर कंटिन्यूस की तरफ। फ्यूचर कंटिन्यूस में हमारे पास क्या फॉर्मूला होगा, अब इसका रूल क्या होगा हमारे पास, अब हम इसको लिखना शुरू करते हैं। विल और शैल तो हो गई हमारे पास, साथ में बी यूज़ होगा, साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और साथ में I N G ये यूज़ होगा। ये फॉर्मूला रहेगा हमारे पास फ्यूचर कंटिन्यूस के लिए। और इसका सेंटेंस हम लिख सकते हैं I will be eating food when you arrive. अब विल शैल में से विल भी ले लिया, बी भी यूज़ कर लिया, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म साथ में I N G भी हमने यूज़ कर दिया, तो इससे हमारा फ्यूचर कंटिन्यूस का सेंटेंस भी कंप्लीट हो गया। अब हम बढ़ते हैं फ्यूचर परफेक्ट की ओर। फ्यूचर परफेक्ट में हम क्या यूज़ करेंगे? विल और शैल तो यूज़ होगा, साथ में हम इसके हैव यूज़ करेंगे प्लस we three यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म को यूज़ करेंगे। ओके, इसका सेंटेंस हम क्या बना सकते हैं? I will have eaten food by lunch time. तो इसका सेंटेंस हम ये बना सकते हैं, I will have eaten food by lunch time. अब हम बढ़ते हैं फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टीन्यूस की तरफ, जिसमें हमने will, shall, have के साथ साथ इसके साथ हमने बीन भी ऐड करना है, वर्ब की first form plus I N G use होगा। अब इसका सेंटेंस हम क्या बनाएंगे? I will have been eating food until you arrive. इसमें हमने विल शैल में से आई के साथ विल को चूज़ किया, have been भी यूज़ कर लिया हमने, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और I N G भी हमने यहाँ पे यूज़ कर दिए। इसी के साथ हमारा ये भी सेंटेंस कंप्लीट होता है। तो इसी के साथ हमारे टेंसेस के रूल कंप्लीट होते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो जाते जाते मेरी वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और बाकी आगे की वीडियोस के भी लिए ज़रूर तैयार रहना। Thank you for watching my video.